देखो एक्सपोनेंट का ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है और आसान भी है। ये दिया हुआ है कि a का वैल्यू जो है ना वो b का पावर टू एक्स है, b का जो वैल्यू है c का पावर टू वाई है, और जो c का वैल्यू है वो a to the power two z दिया हुआ है, है ना। और हम लोगों को निकालना है x into y into z का वैल्यू क्या होगा, यहाँ से हमें बताना है। क्वेश्चन को तुम ट्राई कर लिए होगे I hope so, है ना। तो सॉल्यूशन देखा जाए, हम लोग के पास जो है a is equal to b to the power two x. एक बात बताओ कि यहाँ a is equal to b का जो वैल्यू है अगर हम लोग यहाँ पुट कर ले तो b का वैल्यू कितना है, c का पावर टू वाई। देखो ये b के प्लेस पर हम लोग लिख लिए b का वैल्यू, b का वैल्यू कितना था, c का पावर टू वाई, और इसका जो पावर था, देखो ये तो b के प्लेस पर आया, इसका पावर कितना था, टू एक्स था, ये b है और b का पावर टू एक्स पहले से था, ऐसे लिख सकते हैं हम लोग इसलिए, है ना। यहाँ देखो c का भी वैल्यू अपन को मालूम है, c का भी जो वैल्यू है ना ये मालूम है, तो हम लोग क्या किया जाए कि a is equal to c के प्लेस पर c का वैल्यू रख दिया जाए। C का वैल्यू है a to the power two z, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ a to the power two z, है ना, का पावर यहाँ पर टू वाई हो जाएगा। क्यों होगा टू वाई? क्योंकि हम लोग c के प्लेस पर a to the power two z लिखे हुए हैं, तो c के प्लेस पर ये और इसका पावर टू वाई था, और फिर इसका पावर कितना था बालक, टू एक्स था, है ना। ऐसे हम लोग इजीली लिख पाएंगे। अब बताइए इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं बालक, a is equal to a to the power, देखो two into two into two eight, और x into y into z eight x y z, है ना, एट एक्स वाई जेड लिख लेंगे। क्यों लिखेंगे? क्योंकि किसी भी नंबर का जो पावर का पावर का पावर है वो आपस में मल्टीप्लाई हो जाता है, ये हम लोग रूल पढ़े हुए हैं, है ना। तो इसीलिए हम लोग क्या किए, ये इसको टू जेड टू वाई और टू एक्स को जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे, देखो two z into two y into two x जब मल्टीप्लाई करेंगे तो two into two into two eight हो जाएगा, और x y z, x into y into z x y z हो जाएगा। बात क्लियर है? यहाँ देखो बड़ा सिंपल सा अप्रोच है, यहाँ वन है बालक, ए का पावर वन और यहाँ ए का power eight x y z, है ना, बेस सेम और बीच में इक्वल टू, तो जो पावर है उसे इक्वल होना ही पड़ेगा, है ना। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, eight x y z, eight x y z, eight x y z is equal to हम लोग वन लिख सकते हैं, क्योंकि पावर अगर इक्वल नहीं, नहीं होगा, ठीक ना, अगर यहाँ पावर इक्वल नहीं हो और बेस सेम रहे और इक्वल टू हो जाए, ये पॉसिबल हो ही नहीं सकता है, है ना। तो एट एक्स वाई जेड का वैल्यू वन आया, बट अपन को निकालना था एक्स वाई जेड का वैल्यू, तो एक्स वाई जेड का जो वैल्यू है वो आ जाएगा one by eight, one by eight इसका आंसर हो जाएगा। बात क्लियर है, वन बाई एट इसका आंसर हो जाएगा जो हमें फाइंड करना था। इस टाइप का और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने के लिए एक्सपोनेंट से रिलेटेड, ज्योमेट्री से रिलेटेड तुम प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हो, वहाँ पर अलग अलग चैप्टर वाइज बूस्टर बना हुआ है, वहाँ पर हम क्वेश्चंस लगातार अपलोड करते जा रहे हैं वहाँ जा करके। लेकिन हाँ, क्वेश्चंस को पहले खुद ट्राई करो, then solution को देखो, इससे तुम्हें ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।